दो स्वा गतार सबीका पाल्मीस्टरीगन चैनल में दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको हम बताएंगे कि अगर आपके हाथ में ऐसा इस्टार होता है तो आपको माला माला बना देता है तो दोस्तों इस वीडियो कॉआ पूर मैंधम से आपको एक नई और रोचक जारकारी मिलने वाली है और इसके पहले अगर आप लोगों ने इस चैनल को सब्क्राइब से नहीं किया है तो किरपया चैनल को सब्क्राइब आउस कर ले और ये भी से अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक आउस कर ले अपने हाथ के तीन मुख रेखाओं को देखते हैं सबसे पहले हमारी ये जीवन रेखा जीवन रेखा हमारे जीवन के उद्गम के बारे में बताती है इसी परकार से हमारी ये मस्तिक रेखा मस्तिक रेखा हमारे माइंड के बारे में बताती है हम कितना किसी विशे को लेके कितने गंभीर है उसके बारे में बताती है और इसी प्रकार से हमारी हिर्दे रेखा हिर्दे रेखा सिर्फ हमारे प्रेम संबन्द के बारे में बताती है हमारे मधूरता के बारे में बताती है आपके हाथ में वो कौन सा एक ही स्टार है जो आपको माला माल बनाता है सबसे पहले स्टार का नाम लेते ही एक इनर्जी से जाग जाती है एक पामर की उर्जा बिल जाती है हाथ में स्टार की पावर इतनी बड़ी भूम क्या निभाता है वो कही पर भी हो आपको एक टिप कर देता है उस परबत के गुड़ों में बढ़ोतरी कर देता है अब आपके हाथ में अगर यहाँ पर इस्टार बनता है यह इस्टार इस्टार जितना बड़ा होगा उतना अधिक फल देता है जितना छोटा होगा उतना कम फल देता है अब ये किसी रेखा के ऊपर नहीं बना है, फिरी माइंड के च्टार है यहां पर, ऐसे लोग पंचुवन होते हैं, एक्टिव होते हैं, और दूसरा, ऐसे लोगों को देखें तो एक इनकी जो बोड़ी होते हैं ना सपोर्ट परसन की तरह होती है, अगर हम कहें तो ऐसे लोग जमीन से काफी गेन कमाते हैं, इनके लाइफ में जमीने बड़ी खरीते हैं, और ऐसे लोग जीवन में काफी जमीनों के बालिक भी बनते हैं, अगर यह आपके हाथ में यहाँ पर इस्टार है तो अगर यही इस्टार आपके किसी रेखा के उपर है जैसे यहाँ पर एक मंगल की रेखा है यह मंगल की रेखा है अगर इसके उपर बनती है यह इस्टार इसके उपर बनता है इस्टार तीन रेखाऊं से कटा हो तो अपना पूरा फ़ल देता है अगर ऐसे इस्टार बनता है तो ऐसे लोग एक्टिव होते कभी देखें तो लेट नहीं होते है अगर लेट होते भी हैंने, किसी काम को लेके, तो बहुत बाते थाय। से जुड़े उस पदों पर भी आसीन होते हैं तो दोस्तों यह रही आज की हमारी वीडियो फिर एक नए वीडियो के साथ मिलते हैं आप सब का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्बाद